हेलो दोस्तों, welcome back to coffee. Hello दोस्तों, welcome back to coffee with SumeetJain. आज आपने एक न्यूज़ सुनी होगी दो तीन दिन पहले कि इंडिगो ने भी 500 Planes का ऑर्डर दिया है। इससे पहले आपने सुना था कि Air India ने 500 Planes का ऑर्डर दिया। हज़ार प्लेन का ऑर्डर एक कंट्री विद इन 2-3 Months देती है, ये कोई छोटी बात नहीं है। तो जो आपने थंबनेल देखा है उसमें मैंने बताया आपको कि इन China ने फिर भी India को बीट कर दिया, जबकि India ने एविएशन इंडस्ट्री का सबसे बड़ा ऑर्डर दो बार दिया है 3 महीने या 4 महीने के गैप के अंदर। और ये ऑर्डर इतना बड़ा था कि जब मोदी जी अभी अमेरिका में गए तो यूएस कांग्रेस में उन्होंने स्पीच में बोला कि जब हम ऑर्डर देते हैं आपको तो आपके 44 स्टेट्स में जॉब्स क्रिएट होती हैं, 1 मिलियन लोग रोज़गार लेते हैं उस, उसके कारण। That means हमारा साइज़ इतना बड़ा है, अब हम छोटा सोचते ही नहीं हैं। इतनी बड़ी सोच के बाद भी हम हार क्यों गए China से, ये मैं समझाता हूँ आपको। दोस्तों, फ़क्र होता है जब हम देखते हैं कि अपनी कंट्री तरक्की कर रही है, लेकिन जब हम पड़ोसी देश को देखते हैं उनकी तरक्की से भी हमें कुछ सीखना चाहिए। China का भी वही स्टेटस था जो आज India का है। आज से 15-20 साल पहले China इसी स्टेटस में था कि ये राइज कर रहे थे, सारी दुनिया इनके पास आ रही थी, फैक्ट्रीज लगा रही थी और इनसे माल खरीद रही थी। तो इन्होंने कुछ डिफरेंट किया हमारे से। इन्होंने उसी वक्त सोच लिया कि कभी ना कभी जब हमारा साइज़ बड़ा होगा तो दुनिया हमारे अगेंस्ट हो जाएगी। और एविएशन इंडस्ट्री एक बहुत बड़ी और इम्पोर्टेंट इंडस्ट्री है। इन्होंने उसी वक्त ठान ली कि हमने अपना कमर्शियल प्लेन निकालना है। मिलिट्री के ऊपर तो ये काम कर ही रहे थे, लेकिन कमर्शियल प्लेन के ऊपर इन्होंने 2008 में काम करना शुरू कर दिया। और जैसे ही इन्होंने अनाउंस किया कि हम अपने प्लेन बनाएंगे, दो ही प्लेयर्स हैं वर्ल्ड में, एक बोइंग है जो अमेरिका का है, दूसरा एयरबस है। दोनों की हालत ख़राब हो गई कि अगर China इस धंधे में घुस गया तो हमारी दुकान बंद हो जाएगी। आप देखिए, चाइनीज जब काम करते हैं ये बहुत दूर दूर की सोच के काम करते हैं कि कल को क्या होने वाला है उसका डिसीजन ये आज लेते हैं। इन्होंने उसी वक्त डिज़ाइन बनाने शुरू कर दिए, बाहर की कंपनीज के साथ कोलेब्रेशन किया और इन्होंने प्रोटोटाइप बनाने शुरू कर दिए। जैसे ही अमेरिका ने देखा कि इनका प्रोटोटाइप भी तैयार होने वाला है, उन्होंने टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करनी बंद कर दी। इनको इंजन नहीं मिलेगा, नो how नहीं मिलेगी, आदमी इनके पास नहीं आ सकते। सेम चीज़ जो आज वो 5G में कर रहे हैं कि चाइनीज़ को दबाओ ताकि ये कहीं ऊपर ना उठ जाए।
दोस्तों, मैं क्यों बोल रहा हूँ, आज भी जो कुछ ये हो रहा है India के साथ, हमें रेड कारपेट मिल रहा है, कंपनीज आ रही हैं, दे ना they want to do business with us, but ultimately हमारे साथ भी वही होगा जो इन्होंने इनके साथ किया, China के साथ किया, कि इनको उभरने नहीं दिया। आपको मालूम है आज की न्यूज़ क्या है? आज China ने बोला कि India बड़ी उम्मीदें लेकर गया था अमेरिका में कि हमें पता नहीं क्या कुछ मिल जाएगा, लेकिन अमेरिका ने इन्हें कुछ भी नहीं दिया और देंगे भी नहीं, क्योंकि हमारा एक्सपीरियंस है, India को सीखना चाहिए। अब हम मुद्दे की बात पे आते हैं। China ने बहुत कोशिश करी कि अपना प्लेन निकाल दें, दुनिया ने पूरा जोर लगाया कि इनको नहीं बनाने देना, लेकिन इन्होंने भी हार नहीं मानी। जो इनका बजट था वो तीन गुना चार गुना बढ़ गया डेवलपमेंट में, लेकिन ये लगे रहे और अब 2022 में इनको लाइसेंस मिल गया कि ये लाई ये प्लेन बना भी सकते हैं और ये उड़ा भी सकते हैं और उसमें लोगों को बिठाने के बिठाकर कहीं भी उड़ सकते हैं। ये लाइसेंस लेना बहुत मुश्किल होता है और जो इनकी कंपनी है जिसने बनाया वो C919 बहुत सुर्खियों में है दुनिया में। दुनिया का सबसे सस्ता कमर्शियल प्लेन है, डेढ़ सौ से लेके 160 लोग जा सकते हैं। नैरो बॉडी का ये प्लेन है और इन्होंने करके दिखाया कि दुनिया हमारे अगेंस्ट है, लेकिन अगर हमने अपने नेशनल इंटरेस्ट में कोई काम करना है, हमें कोई रोक नहीं सकता। अब देखिए, अब India में क्या प्रॉब्लम है। मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि माइक्रोमैक्स जैसे था, हमारा बहुत बड़ा ब्रांड बन गया था India में, लेकिन उसने सोची नहीं कि मैं अपने मोबाइल खुद बनाऊं। ऐसे ही अब aviation इंडस्ट्री में है, हम अभी सोचते ही नहीं हैं कि भाई हम अपना भी कोई कमर्शियल प्लेन बनाएं। टाटा सोच रहा है, वो अनाउंस भी किया उन्होंने, बट वेरी स्लो। जब तक हम अपने आप को उस स्टेज पर नहीं लेके आते कि भाई हमने सारी दुनिया का माल खरीदना है, नहीं बनेगा ऐसे, हमें अपने ब्रांड बनाने पड़ेंगे। अब देखिए, इनका कोई भी ब्रांड होगा उसके आगे सी होगा, सी का मतलब है China, ये China ने बनाया। ये इतनी नेशनलिज्म है इनके अंदर कि हमने अब देखिए, मैंने आपको एक पहली या दूसरी वीडियो में बताया था, ये एक फॉर्मूला है इनका, शू हा री। शू हा री का मतलब क्या है? शू का मतलब है पहले फॉलो करो दूसरों को, कॉपी करो उनको अच्छी तरह से कि उनकी अच्छी चीज़ें क्या हैं, वो कैसे तरक्की करी उन्होंने, दैट इज़ शू। फिर ये जाते हैं हा पे कि हमने उनको सीख लिया, अब उनको हम इतना बेटर कर देंगे, इतनी बार बार एक ही आदमी से काम करवाते हैं कि वो बेटर हो जाता है। जिसने इन्वेंट किया था, जिसको फॉलो करते हैं, उससे भी आगे निकल जाते हैं ये लोग। जब ये उसको बीट करना शुरू कर देते हैं, फिर कहते हैं बेटा अब तू मेरे पीछे लग, अब मेरा टाइम है, अब तेरा टाइम ख़त्म हो गया। उस काम के लिए लेकिन लॉन्ग टर्म सोच चाहिए। इन्होंने पंद्रह बीस साल लगाए, बहुत कोशिश करी अमेरिका ने कि अपना प्लेन ना निकाल सकें, इनको पंद्रह साल लग गए, जबकि ये कॉपी तो दो तीन दो तीन सालों में कर लेते हैं, लेकिन प्लेन नहीं करने दिया, क्योंकि उन्हें मालूम था कि हमारी जो दादागिरी है पूरी दुनिया में, वो China अगर घुस जाएगा तो ख़त्म कर देगा।
अभी भी इंजन्स और बहुत पार्ट्स ऐसे हैं जो अभी भी अमेरिका से, यूरोप से, कनाडा से ख़रीदते हैं, लेकिन इन्होंने अपनी डेवलपमेंट शुरू कर दी और इन्होंने अनाउंस कर दिया। अभी तो इस महीने मई में, मई 2023 में इन्होंने पहला फ्लाइट शंघाई से बीजिंग उड़ाई है। अब ये बार बार पूरी सिटीज़ में कनेक्ट करके घुमाएंगे सारे प्लेन्स को। और इन्होंने अनाउंस कर दिया कि 25 में, 2025 तक हम अपना इंजन भी खुद बनाएंगे, क्योंकि इन्हें मालूम है कहीं ना कहीं जाकर अमेरिका के साथ लड़ाई इनकी होनी होनी है, तब इन्हें ज़रूरत पड़ेगी अपने इंजन्स की, और इन्होंने काम शुरू कर दिया। India इन कामों में बहुत पीछे है। क्यों? हमारे जो बिजनेसमैन हैं वो सोचते हैं कि वहाँ से लिया इधर भेज दिया, आसान काम है। हम आसान रास्ता ढूंढते हैं, इसलिए तरक्की नहीं कर पाते। तो दोस्तों मैंने बड़ी क्विक वीडियो बनाई आपके लिए, ये दिखाने के लिए कि भाई अगर तरक्की करनी है लॉन्ग टर्म सोचना पड़ेगा। मुझे कई लोग पूछते हैं मेरे इसमें वीलॉग्स में कि भाई हमने तरक्की करनी है, हम आगे क्या करें, हम क्या बेचें, हम क्या बनाएं। आपको ये नहीं सोचना आपको क्या बनाना है, आपको ये सोचना है कि आपके लोग जो हैं आसपास उनको क्या चाहिए, वो क्या डिमांड कर रहे हैं। सेकेंडली देश को क्या चाहिए। ये दो चीज़ें जब हम अपने सामने रखेंगे, लक्ष्य रखेंगे कि भाई मुझे वो चीज़ चाहिए, मुझे मुझे ये नहीं बनाना कि जो मैं बनाना चाहता हूँ, हमें वो बनाना है जो लोगों को डिमांड है। अब मैं ये यूट्यूब चैनल चलाता हूँ, मैं अपनी तरफ से वीडियो नहीं बनाता हूँ, मैं वो बनाता हूँ जो आपको चाहिए, जो आप मेरे से डिमांड करते हैं। देन मैं उस टॉपिक को लेकर मैं देखता हूँ कि इसके ऊपर वीडियो बन सकता है तो मैं वीडियो बनाता हूँ। आपको भी अगर तरक्की करनी है लाइफ में, आपको अपने बिजनेसेस को ग्रो करना है, आपको फ्यूचरिस्टिक देखना पड़ेगा। एक तो लोकल देखना है आपको कि लोकल मेरे लोगों को क्या चीज़ चाहिए, और उसके बाद कंट्री को क्या चाहिए। ये दोनों चीज़ों को कंबाइन करने के बाद फिर फ्यूचरिस्टिक कि इसको मैं बेटर कैसे कर सकता हूँ, मैं कैसे गेम को बीट कर सकता हूँ। ये चीज़ें China से सीखने वाली हैं। दोस्तों थैंक यू सो मच. मैं आपको एक और वीडियो अभी बनाने वाला हूँ कि एक एक मुझे क्वेश्चन पूछा गया कि चाइनीज़ की सिटीज़ इतनी ब्यूटीफुल होती हैं। अभी आप देख रहे हैं पीछे, मैं इसी एरिया को लेकर आपको मैं वीडियो बनाऊंगा कि ये इतना ब्यूटीफुल कैसे बना लेते हैं और India में क्यों नहीं बनता। Thank you so much for watching, share it with people. जो बिजनेस पीपल हैं, जो कुछ करना चाहते हैं अपनी लाइफ में, जो अपने बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं, ये वीडियो ज़रूर शेयर कर रहे हैं उनके साथ। शायद किसी को इंस्पिरेशन मिलेगी और हमारा भी अपना ब्रांड खड़ा होना शुरू हो जाएगा India में। अब प्रॉब्लम क्या आती है इंडियन ब्रांड्स में, हम ब्रांड्स बढ़ाना चाहते हैं। रिलायंस एक ब्रांड है, अंबानी अदानी एक ब्रांड बन गया है, टाटा एक ब्रांड है, लेकिन हमारे लोग गालियाँ निकालते हैं। जैसे ही हमारा कोई ब्रांड, अपनी कोई चीज़ खड़ी होनी शुरू होती है, हमारे लोग गालियाँ निकालने लग जाते हैं, इनको नीचे फेंको, ये चोर हैं, ये डाकू हैं, ये गवर्नमेंट के साथ मिले हुए हैं। जब फॉरेन की कंपनी आती है तब तो हम बोलते नहीं हैं, जिनसे हमारे लोग, जो हमारे कांग्रेसी थे, जिन्होंने घूस खाई इतने सालों में, भी उन्होंने बॉफर्स खरीदा, घूस खा ली, प्लेन खरीदे, घूस खा ली, हेलीकॉप्टर खरीदे, घूस खा ली, किस चीज़ में नहीं खाई? तब तो बोला नहीं इन्होंने कि ये गवर्नमेंट के साथ मिले हुए हैं। जब हमारा कोई ब्रांड आता है तब इनकी इनकी चूं चूं निकलनी शुरू हो जाती है अंदर से कि देखिए जी ये ये गवर्नमेंट के साथ मिले हुए हैं। अपने ब्रांड्स को खड़ा क्यों नहीं करते हो आप लोग? क्यों नहीं सोचते कि हमने भी अपने ब्रांड को खड़ा करके दुनिया में बेचना है? तो दोस्तों, please start sharing with people how we can make India go ahead, not relying on other countries material. हमें खुद बनाना पड़ेगा हर चीज़ को। China से सीखें इस चीज़ को, जो चीज़ अच्छी है यहाँ पे सीखनी चाहिए, और मैं ये इसलिए आपसे शेयर करता हूँ। Thank you for watching, see you in the next video.